तो दोस्तों CID के दो खुबसूरत और दो बेश फ्रेंड यानि के इंस्पेक्टर पूरवी और श्रया को मिल चुका है दोखा जी हाँ दोस्तों CID के एक अफसर ने इन दोनों को जंगल में बुलाकर इन दोनों को केट कर लिया है अब ये कौन है और क्यों इसने श्रया और पूरवी को दुखा दिया सब कुछ आपको बताऊंगा इस एपिसोड में तो फटा फट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पे नहीं आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब सरू करिए और नीचे कॉमेंट बॉक्स में CID या फिर दया और श्रया लिखकर इस वीडियो को सपोर्ट करिए और अपना प्यार दिखाएए तो दोस्तों CID के सीजन वान को बंद हुए काफी दिन हो चुके हैं और हम सबको CID का सीजन टुका काफी बेसबरी से इंतजार है आने वाले सीजन में आपको कई सरी रोमांचक और अद्भूच चीजे देखने को जरूर मिलेगी इस बात का ग्यारंटी मैं देता हूँ दोस्तों क्यूंकि CID के सीजन टुके एक रूच्चे के पिसोड में पूर्बी और श्रया जो है वो चंगल में केद होने वाले हैं जी हाँ दोस्तों जैसे के आप लोगोंने थंडल में देखा पूर्बी एक पेर में बंदी हुई है और श्रया के हाथ भी बंदे हुए हैं तो इन दोनों को किस ने फसाया है ये उनका ही कोई करीबी है दोस्तों और उसका नाम है इनस्पेक्टर अभिचीत जी हाँ दोस्तों इनस्पेक्टर अभिचीत ने फसाया है पूर्बी और श्रया को यानि के इनस्पेक्टर अभिचीत इस एपिसोड में आपनी याताश भूल कर खुद को एक गुंडा समझने लगते हैं और CID को अपना दुश्मान समझने लगते हैं तो CID के दो अफिसर को बोग पहले ही अगवा कर लेते हैं और वो दो अफिसर हैं दोस्तों इंस्पेक्टर को भी और इंस्पेक्टर श्रया तो अभिचित इन दोनों के साथ क्या करेंगे या फिर वो इन दोनों को छोड़ देंगे यह आपको पता चलेगा CID के सेजिशन टू के इस एपिसोड में बन्ने बाद